बिहार जैसा दिलचस्प राज्य शायद ही कोई और हो। इस वाक्य को सही साबित करने के लिए बहुत से तर्क दिए जा सकते हैं, मगर इसकी सबसे मुख्य वजह यह है यहाँ के लोगों का क्रिएटिव दिमाग। बिहार से सबसे ज्यादा आईएएस और आईपीएस जरूर आते हैं, लेकिन इसी बिहार से जहाँ शराब चार साल से ज्यादा से बंद है, वहीं से शराब का बिजनेस कैसे किसी नई सोच के साथ बढ़ाना है, उसके आइडिया भी सबसे ज्यादा आते हैं। कुछ वक्त पहले मैंने आपको एक खबर में बताया था कि बिहार में कैसे एक नए तरीके से हो रही शराब की तस्करी का मामला सामने आया है। इस खबर में हम बात करेंगे कि कैसे बिहार अपने पड़ोसी देशों में शराब के प्रोडक्शन में अहम भूमिका निभाता है और कैसे राशन की दुकानों पर मिलने वाले चावल को शराब के इस बिजनेस में इस्तेमाल किया जाता है। लेकिन उसके पहले थोड़ी औपचारिकता कर लेते हैं। नमस्कार, मैं हूं सौम्या राठी और आप देख रहे हैं जनता जंक्शन। अब चलिए आपको बताते हैं कि कैसे राशन की दुकान पर मिलने वाले चावल को वियतनाम, चीन और भूटान भेजकर उससे शराब बनाई जाती है। बिहार के सीमांचल के इलाके में मोटे चावल उपजाए जाते हैं और यही चावल राशन की दुकानों पर भी बिकते हैं। एक बात यह भी है कि राशन की दुकानों से कालाबाजारी बहुत ज्यादा होती है। वजह यह बताई जाती है कि जो मोटे चावल राशन की दुकानों पर बेचे जाते हैं उनका स्वाद लोगों को अच्छा नहीं लगता है, इसीलिए लोग उन्हें खरीद तो लेते हैं मगर खाना बिल्कुल पसंद नहीं करते और इसीलिए बाद में इस चावल को कम दाम पर बेच देते हैं और फिर बिचौलिया इस चावल को भूटान, चीन और वियतनाम में बेच देते हैं और फिर वहां उस चावल से शराब बनाई जाती है। मोटे चावल का इस तरीके से पड़ोसी देशों में शराब बनाने के लिए इस्तेमाल किए जाने की वजह से ही उनकी मांग और उनके दाम काफी बढ़ गए हैं। वैसे पहाड़ी इलाके जहां पर मोटे चावल की खेती नहीं होती है, वहां सरकार द्वारा राशन दुकानों पर दिए जा रहे इस चावल की मांग बहुत अधिक होती है। हर रोज दर्जनों की संख्या में ट्रक में मोटे चावल लोड करके आसाम, बंगाल और अन्य जगहों पर भेजे जाते हैं। अब चलिए आपको जानकारी के लिए बता देते हैं कि चावल की कालाबाजारी की ये बात बाहर कैसे आई थी। सत्रह सितंबर को गुप्त सूचना मिलने के बाद संजय कुमार शाह के गोदाम पर पुलिस ने छापेमारी की थी और भारी मात्रा में सरकार द्वारा दिए जाने वाले चावल बरामद किया गया था। वो गोदाम सील कर लिया गया था, मगर संजय शाह ने फिर से किसी दूसरे स्थान पर यह धंधा शुरू कर दिया था। इसके बाद एक और ऐसी ही छापेमारी हुई थी। सदर एसडीओ के आदेश पर अपर एसडीएम रंजीत कुमार ने गुलाब बाग के पोखरिया रोड में मनोज गुप्ता नाम के व्यक्ति के गोदाम पर भी गुप्त सूचना के आधार पर छापेमारी की थी, लेकिन मनोज गुप्ता को इस बात की खबर पहले ही लग चुकी थी और वो अपना गोदाम बंद करके फरार हो गए थे। तो ये था चावल से शराब बनने का बिजनेस प्लान। इस खबर में इतना ही। अगर आप हमें Facebook पर देख रहे हैं तो जनता जंक्शन के पेज को लाइक और शेयर जरूर करें। अगर आप हमें YouTube पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। आप हमारी टीम से Instagram और Twitter पर भी जुड़ सकते हैं। आपकी स्क्रीन पर इस वक्त जो जानकारी दिखाई दे रही है उसकी मदद से आप डोनेशन के रूप में हम तक अपना सहयोग पहुंचा सकते हैं। इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद। मैं हूं सौम्या राठी, कैमरे के पीछे है पीयूष चौरसिया और आप देख रहे हैं Janta Junction.